अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले ऐप।
मंत्रा, कल से सलाद तुम बनाओगी और इस काम में तुम्हारी कोई मदद नहीं करेगा। बात समझ में आई?
जी जी।
सॉरी दीदी, इसमें हमारी क्या गलती है? ये सब तो उस लड़की की वजह से हुआ है। हंसवा दिया हमें।
बस किसी नौकर की गलती की सजा मिलनी रह गई थी हमें। इसे तो कल के कल ही बाहर करेंगे इस घर से।
और सुनो, आर्या बता रहा था कि भाभी सीढ़ियों से फिसल गई।
मतलब इतने दिनों से तिजोरी से जो पैसे गायब हो रहे थे वो तुम्हारे हक की सफाई थी। हम अभी चलकर बताते हैं तुम्हारी करतूतें।
जी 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 जी, वो सीढ़ियों से गिरी थी।
तू बताने में इतना झिझक क्यों रही हो? क्या वाकई ऐसे हुआ था?
वो मैं जब आई ना तब मैंने देखा कि दादी फिसल के ऑलरेडी नीचे गिर गई थी। तो मैं जब पहुंची वहां कोई नहीं था। कोई नहीं था, गिरी हुई थी वहां पर। ये बुढ़िया हमसे इतना सवाल क्यों कर रही है?
बुआ जी कोई बात नहीं, आपको किसी पे शक है?
अब दरअसल शक नहीं, समस्या है। मैं सोच रही हूँ आर्या बेटा कि घर में इतने सारे लोग हैं, इतनी बहुएं हैं, सुमित, ललित सब है, नौकर चाकर है, सबके रहते हुए ऐसा कैसे हुआ कि भाभी सीढ़ियों से गिरी जमीन पर और वहां कोई हाजिर नहीं था?
इस बुढ़िया को आते ही हम पर शक हो गया। कौन सी मिट्टी से बनाया भगवान ने इसे।
बुआ जी हमें लग रहा है बेवजह परेशान हो रही है। अभी अभी तो आई हैं, थक गई होंगी, खा पी कर थोड़ा आराम कीजिए। ये सब बातें तो होती रहेंगी।
ये भोजन के समय कौन आया?
हम देख के आते हैं। अरे आप?
हाँ, वो हम पास वाले मंदिर गए थे तो सोचा थोड़ा प्रसाद देते चले आपको।
भोजन के समय अतिथि द्वार पर आया है, उसे भोजन देना चाहिए पहले, या फिर तुम वहीं बतियाओगी और वहीं से उसे रवाना कर दोगी?
प्रियंका जी आप आइए ना, आइए। हाँ बुआ जी, ये प्रियंका। नमस्ते।
जय राम जी। मैंने पहचाना नहीं।
वो एक्चुअली इन्हें ना हम सबने चुन के आपकी बहू और हमारी सासू माँ के रूप में चुना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि दादी जी को ना प्रियंका बहुत पसंद थी।
थी?
नहीं, मेरा मतलब है, बहुत पसंद है।
आर्या का रिश्ता इन लोगों ने पक्का किया है, मतलब कुछ तो काला है दाल में।
दंगल एक्सप्रेस चैनल को सब्सक्राइब करिए।
शिव, खुश रहो। अरे वाह, कितने बड़े हो गए हो।
शिव, इनका नाम भी शिव है। भोलेनाथ, पता नहीं हमारे शिव भैया कहाँ होंगे, हम कब उनसे मिलेंगे भोलेनाथ। और इनके रिश्ते के लिए उम्र थोड़ी सी ज्यादा नहीं है? ठीक है, इनका जीवन है, इनको शादी करनी, हम कौन होते हैं बोलने वाले, हमें क्या दिक्कत हो सकती है?
क्या हुआ बुआ जी, आपको प्रियंका पसंद नहीं आई?
पसंद ना पसंद, ये तो इनके गुण और दोष तोल मोल कर ही बता पाऊंगी, क्योंकि मैं अपना हर फैसला तोल मोल कर लेती हूँ। अब आप सबने मिलकर इसे सिंह परिवार की बहू बनाने का फैसला लिया है, तो फिर इसे परीक्षा भी देनी पड़ेगी।
परीक्षा? ओ या कैसी परीक्षा बुआ जी?
वक्त आने पर सबको पता चल जाएगा। जय राम जी। गौ मैया प्रणाम। अरे झिझक क्यों रही हो? आ जाओ आ जाओ जल्दी।
आ जाओ।
ये बुआ भी ना कभी भी एक बार में खुश होती ही नहीं है।
अब परीक्षा लेंगी, जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी।
ओ या मंदरा दीदी, कहीं ऐसा ना हो कि आपकी पसंद को बुआ जी रिजेक्ट करके चली जाए।
दादी माँ को हमें फोन करके बता देना चाहिए कि हम कहाँ हैं, पर उसके लिए हम फोन कहाँ से लाए?
अब बुआ जी वो हमें एक मिनट के लिए आपका फोन चाहिए था।
क्यों?
वो क्या है कि हमें हमारे घर पर फोन कर कर बताना है कि हम यहाँ हैं और ठीक है। घर पर हमारे लोग परेशान हो रहे होंगे तो।
सब मतलब कौन? तुम्हारा पति? इतनी ही चिंता होती तुम्हारी तो क्या ऐसे सड़क पर छोड़ता? ऐसे आदमी के परेशान होने की कैसी चिंता?
गोपिका, मैं सही को सही और गलत को गलत मानती हूँ और बड़ी स्पष्टता से कह देती हूँ कि ये सही है और ये गलत है। मैं जिंदगी के हर फैसले तोल मोल कर लेती हूँ और तोल मोल कर मैं तुम्हें एक पक्की सलाह देना चाहती हूँ। जिस घर में तुम्हारा सम्मान नहीं, तुम्हारी कद्र नहीं, उस घर में तुम्हें कतई नहीं रहना चाहिए। बल्कि तुमसे ये कहूंगी कि ऐसा कुछ काम करो कि जिससे तुम सर उठाकर जी सको। और इसीलिए तुम्हारी भलाई को ध्यान में रखते हुए मैं तुम्हें फोन नहीं दूंगी और ना ही मैं चाहूंगी कि तुम अपने घर पर फोन से बात करो।
हे भोलेनाथ, मुश्किल समय में इन्होंने हमारी मदद की है, अब इन्हें क्या समझाएं, क्या बहस करें। एक काम करते हैं, हम घर में कोई दूसरा फोन देख लेते हैं।
जाओ।
जी।
और तुम प्रियंका, अब सीधी और स्पष्ट बात कहूं तो अगर तुम मेरे घर की बहू बनना चाहती हो तो गौशाला से मेरे घर का दरवाजा है।
ओ या बुआ जी, पर हमारे घर का रास्ता तो इस तरफ है।
मजाक का टाइम नहीं है ये।
पर दीदी हम तो सच ही बोल रहे।
अब पर बुआ जी, प्रियंका को करना क्या होगा?
बस गौ माता के इस गोबर से एक छोटा सा
घर बनाना होगा।
ताकि मैं ये समझ पाऊं कि प्रियंका कितनी मेहनत कश है, कितनी सहनशील है और वो मेरे आर्या को और इस घर को कितने प्यार से जोड़ कर रख सकती है।
पर बुआ जी, प्रियंका तो ये
एक मिनट, मैं जो भी करती हूँ तोल मोल कर फैसला लेती हूँ। अगर प्रियंका को इस घर की बहू बनना है तो परीक्षा देनी ही होगी, वरना इसे तुम घर के बाहर जाने का रास्ता दिखा दो।
इस गोबर में से तो स्मेल आ रही है।
सुनो, मेरे पास पूरा दिन नहीं है ये इंतजार करने का कि तुम ये करोगी या नहीं। तय कर लो और बता दो, कर सकती हो तो ठीक है, वरना मैं आगे बढ़ूं।
देखिए नथ के पूरे एपिसोड्स कभी भी कहीं भी दंगल प्ले ऐप पर बिल्कुल फ्री। और टीवी के पहले देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें दंगल प्ले ऐप।